तो हेलो मेरी प्यार यूट्यूब फैमिली वेलकम बैक टू माई नूव वीडियो स्वागत है आपका हमारे एक और नहीं ताजे और फ्रेस वीडियो में तो आज की वीडियो में मैं चल लहाँ हूं खुवा मंडी और वहां पर हमें कुछ समाल लेने हैं छेना पाउडर लेन तो इसलिए वीडियोके एक लाइक कर दीजिए और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकर वाला घंडेवी फ्रेस करेजे भाई आपके क्के संक्ति हमको बgenशारा मोट्यवेरfrage मिलता है तो फिलाल इसलिए एक सब्सक्राइब करके ये क्लाइक करके त निखा चुके आपको तो मेरी यूटुब फैमली वस्फाइल्लि मैन एल्मूनियम फैक्ट्री रोड से यह आत्रा शुरू किया है और जैसा कि मैं आयुमाओपी रोड पर आता हूं और यहां पर है याल में ऍमक्री रोड का ढाला तो फिलहाल इसके आगे हम दो निकलते हैं यहाँ पर थोड़ा मार्केट लगता है कपलो का जादा मार्केट है यहाँ पर तो फिलहाल चलते हैं आगे धीरे-धीरे चलते हैं और आप लोगों को धीरे-धीरे करके पहुंचा देते हैं खवामंडी में और खवामंडी का भी कुछ द्रिश्य मैं आप लोगों को दिखाऊंगा तो फिलहाल कुछ यह रोड जो है ना ज्यादा चौणा नहीं है ज्यादा चौणा नहीं है और यह देखिए गाए गाए वैसे घुम रहे है फिलाल आज कल तो गाए वहूँँदा वैसे घुमती है और यहाँ पर हमारे पास अब हम चल रहे तरंग पूल पर अवरे हैं तरंग पूल हम चलते हैं इस पर इसको पार करके हमें चलना होगा कॉमंडी में तो ये देखिए तरंग पूल का कुछ बहतरी इंद्रेश कुछ इस तरीके से है तरंग पूल का नजारा तरंग ये है हमारा गोरखपूर का तरंग पूल तो फिलाल कुछ इस तरीके से है ये थोड़ा गुमाओदार है देखिए यहीं से थोड़ा गुमाओदार है ये मालगारी लगी हुई है चल नहीं है लगी नहीं है तो फिलहाल कुछ इस तरीके से है बेहतरी इंद्रीश इधर का तो वाओ कितना मज़दार है पूल का नजारा तो बहुत ही अच्छा लगता है तो चलिए ख्वामंडी में पहुंचने के बाद आप लोगो को दिखाते हैं पत Lehr लोगे में तो यहां से आप लोग कुछ ख्वामंडी का द्रीश इस तरीके से हैनजारा की वायक वायकर, तो आप लोग कुछ इस तरीके से देख सकते हैं खोः मंडी का कुछ द्रीश घितना बहत्री न लग रहा है कितना चांदार लग रहा है कितना जबर्जस्त लग रहा है यह द्रीश और यहां पर देखिए कुछ मीठाईएं हालाकि यहें खो आप मंडे तो फिलाल कुछ इस तरीके से और देखिए मैंने सामार के लिए लिश्ट दे दिया है उनको और देखिए यहां से शामार निकाला जा रहा है मेरे लिए तो फिलाल कुछ है रहा कुछ इस तरीके से रहा द्रीश यहां का पर यहां पर चलते हैं किलिए फिर झाल झाल